प्रिय विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपके बोर्ड से संबंधित एक महत्वपूर्ण प्रश्न को कैसे करते हैं, कैसे उसको हल करना चाहिए हमको, ये आपको समझा रही हूँ बिल्कुल गहराई से। ठीक है, आपके बोर्ड में आता है जैसे प्रार्थना पत्र लिखना। प्रार्थना पत्र लिखना मैं आपको सिखा रही हूँ कि कैसे आप पत्र लिखते हैं, चाहे वो औपचारिक पत्र हो चाहे वो अनौपचारिक पत्र हो, लेकिन आपको नंबर तभी अच्छे मिलते हैं जब आप उसके रीडर को सेटिस्फाई कर सकते हो। ठीक है, अपनी भाषा से और अपने ज्ञान से। सबसे पहले आप प्रश्न संख्या जरूर डालिएगा। जिस प्रश्न का आप उत्तर दे रहे हैं वह प्रश्न संख्या यहाँ पर जरूर मेंशन कीजिएगा, जरूर डालिएगा उस प्रश्न संख्या को। ठीक, उसके बाद बाद उसका उत्तर लिखिएगा। जैसे उसमें पेपर में आता है आपके, और यह जो सैंपल पेपर मैं आपको बता रही हूँ यह प्रश्न आपके आ चुका है हाई स्कूल बोर्ड एग्जाम में कि आ, किसी थानाध्यक्ष से आप सुरक्षा के लिए कैसे प्रार्थना पत्र लिखेंगे जब कोई अवांछित तत्व आपके क्षेत्र में लगातार आपको हानि पहुंचा रहे हैं। ठीक है, कोई ऐसे जैसे कोई चोर है, उचक्के हैं, आप लगातार चोरियों की घटनाएँ हो रही हैं आपके क्षेत्र में, आपके मोहल्ले में, तो कैसे आप थानाध्यक्ष को एक अच्छा सा पत्र लिखेंगे और थानाध्यक्ष का जो ध्यान है अपनी समस्याओं की तरफ आकर्षित करेंगे, यह आपको जरूर आना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले उत्तर लिखेंगे थानाध्यक्ष से सुरक्षा के लिए प्रार्थना पत्र। ठीक, ये आपका था, आपको पेपर में आया है कि थानाध्यक्ष से कुछ अवांछित तत्व आपके क्षेत्र में लगातार चोरियां कर रहे हैं, तो उसके लिए आप सुरक्षा के लिए प्रार्थना पत्र लिखिए। तो आप जब लिखेंगे सेवा में, ठीक है, अब यहाँ पर श्रीमान थानाध्यक्ष महोदय ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, सेवा में जहाँ पर से सेवा में लिखते हैं वहीं के आगे आप दिनांक डालेंगे कि आप कौन सी दिनांक को ये पत्र लिख रहे हैं। ठीक है, सेवा में थानाध्यक्ष महोदय शीश महल आगरा, आपका जो पता है वो लिखेंगे यहाँ पर। ठीक है, आपका जो भी पता है वो लिखेंगे, ये नहीं कि शीश महल आगरा लिख दिया आपने तो सही हो जाएगा, नहीं, आपका रियल में जो पता है, चाहे आप आगरा के हों, कानपुर के हों, देहरादून के हों, दिल्ली के हों, कहीं के भी हों, तो आप उसको ज़रूर यहाँ पर मेंशन कीजिए। थाना से सेवा में के बाद फिर कॉमा देंगे, थानाध्यक्ष महोदय फिर कॉमा। ये जो है ये छोटी छोटी ग्रामेटिकल गलतियां आप मत कीजिएगा, कॉमा देना मत भूलिएगा। ठीक है, महोदय, क्योंकि आप रुकते हैं तो हल्का यहाँ पर रुकते हैं तो इसलिए आपको कॉमा देना जरूरी हो जाएगा। महोदय, मैं इस पत्र के माध्यम से आपका ध्यान अपने क्षेत्र में बढ़ते हुए अपराधों की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ। ठीक, सबसे पहले आप का उद्देश्य क्या है, इस उद्देश्य को आप डिक्लेयर कीजिए पत्र में। ठीक है, जो आपका उद्देश्य है, किस उद्देश्य के लिए आप पत्र लिख रहे हैं या किस उद्देश्य के लिए आपसे पत्र लिखवाया जा रहा है, वो उद्देश्य सबसे पहले लिखिए। उसके बाद दूसरी चीज़ आती है कि आपको उस उस परेशानी से क्या-क्या नुकसान उठाना पड़ रहा है, या चोरियों के लिए है तो कितनी चोरियाँ आपके यहाँ पर हो गई हैं, उसका आप ज़रूर विवरण दीजिएगा। ठीक है, उद्देश्य के बाद उससे होने वाली परेशानी, परेशानी के बाद लास्ट में आप क्या देंगे, उसका सल्यूशन देंगे कि आप थाना अध्यक्ष से ऐसा कर करके हमारी समस्या का समाधान हो जाएगा। चलिए आपको आगे बढ़ाती हूँ। मैं इस पत्र के माध्यम से आपका ध्यान अपने क्षेत्र में बढ़ते हुए अपराधों की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। जो इसमें गर्ल्स हैं, गर्ल्स कैंडिडेट्स जो हैं, जो भी बालिका विद्यार्थी जो है यहाँ पर, यहाँ पर चाहती हूँ लिखेंगी वो, इसी को जो है कॉपी मत कर दीजिएगा। जो लड़के हैं वो चाहता हूँ, लड़की हैं तो चाहती हूँ। ठीक है, विगत सप्ताह से मेरे मोहल्ले में चोरियों का तांता सा लग गया है। अब क्या हो रही है, चोरियाँ हो रही हैं रात्रि, अब उसके चोरियाँ हो रही हैं तो परेशानी क्या हो रही है ये भी आप देंगे। रात्रि के दस बजे बाद बाजार से घर लौटना असंभव हो जाता है। अब चोरियाँ हुई तो कैसी चोरियाँ हुई आप देंगे, उसका विवरण देंगे पूरा कि चोरियाँ हो रही हैं, कब चोरियाँ हो रही हैं, किस टाइप की चोरियाँ हो रही हैं करके। ठीक है, कल रात मेरे क्षेत्र में एक पुस्तक प्रकाशक का स्कूटर अवांछनीय तत्वों ने रिवाल्वर तथा चाकू की नोक पर उस समय छीन लिया जब वह अपनी दुकान बंद करके घर लौट रहे थे। ठीक है, एक घटना तो ये हो गई। ठीक है, अब दूसरी घटना और दे रहे हैं। एक महिला की सोने की जंजीर उस समय छीन ली गई जब वह सुबह सुबह नौ सुबह सात बजे मंदिर से पूजा करके लौट रही थी। यानी आप थानाध्यक्ष महोदय को साफ बता रहे हैं कि दिन में भी चोरियां हो रही हैं, रात को भी चोरियां हो रही हैं। ठीक है, जरा सी असावधानी बरतने पर पर दिन में भी घर के बर्तन, घड़ियाँ चोरों द्वारा चुरा ली जाती हैं। ठीक है, जरा सी असावधानी बरतते हैं तो कई लोग घरों के बाहर भी घड़ियाँ लगाए रहते हैं। ठीक है, अपने लॉबी के बाहर साइड को घड़ी लगाए रहते हैं, टाइम टू टाइम देखने के लिए होता है, चैनल के पास घड़ी लगाए रहते हैं। ठीक है, तो वह भी चोरी हो जा रही है। हम लोग आजकल भय और आतंक के वातावरण में रह रहे हैं। अब आपको बहुत परेशानी हो रही है, भय हो रहा है, आतंक हो रहा है चोरों के कारण, इसलिए और ये घटनाएं हो चुकी हैं। अब आप क्या प्रार्थना कर रहे हो? आप कह रहे हो अतः आपसे प्रार्थना है कि इन अवांछनीय तत्वों के प्रति सक्रिय कदम उठाकर इनका दमन करने का प्रयास करें। इस संदर्भ में हमारा जो भी सब सहयोग अपेक्षित होगा उस हेतु हम सहर्ष प्रस्तुत हैं। ठीक, हमारा जो भी सहयोग हो पाएगा हमसे, यानी नागरिकों से जो सहयोग पुलिस लेना चाहेगी उसको दिया जाएगा, ये आप अपनी तरफ से कर रहे हैं। हाँ, मेरे जो दर्शक, अगर कोई वरिष्ठ नागरिक भी इसको देख रहे हैं जिनको कभी-कभी प्रार्थना पत्र लिखना होता है, तो वह तो यहाँ पर अपना नाम लिखें और अपना पता लिखें, ठीक है। लेकिन जो स्टूडेंट्स ये देख रहे हैं, ठीक है, जो सीनियर सिटीजन्स ये देख रहे हैं वो अपना नाम लिखें, लेकिन जो स्टूडेंट्स परीक्षा के मेनली परीक्षा के दौरान इसको लिख रहे हैं वह अपना नाम यहाँ पर कदापि न लिखें। जैसे बोर्ड पेपर वाले बच्चे यहाँ पर अपना नाम कदापि न लिखें, क ख ग लिख दें, अ ब स लिख दें। प्यारे स्टूडेंट्स, माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ध्यान रखिएगा, बोर्ड एग्जाम नज़दीक आने वाले हैं, खूब मेहनत कीजिएगा, स्वस्थ रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।